नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विश्णुग और आप देख रहे हैं विश्णुग लॉगर यूट्यूब चैनल दोस्तों अगर हम उप्रेटिंग सिस्टम की बात करें तो सबसे पहले हमारे दिवाग में नाम आता है Microsoft Windows का अगर हम Linux, Unix और Mac की बात करें तो शायद बहुत कम भी लोगों ने इसके बारे में सुना होगा तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं World's Most Popular Operating System Microsoft Windows के बारे में तो चली शुरू करते हैं और जाते हैं Microsoft Windows के Command Line Interface से Graphical User Interface तक के सफर के बारे में दोस्तों Windows 1.0 के रिलीस से पहले MS-DOS था जो की 1981 में रिलीस हुआ था और इसे Microsoft ने IBM के लिए डिजाइन किया था ये एक डिस्क उपरेटिंग सिस्टम था और ये Completely Command Line Interface था User Interface जैसा इसमें कुछ भी नहीं था आइकंस, Files, Folders जैसा कुछ भी नहीं था इसमें ये एक Command Line Interface था और इसे आप Command Type करके यूज कर सकते थे इसमें एक Black & White Screen होती थी और जो आप इसमें Command Type करते थे वह वाइड कलर में होती थी दोस्तों Windows 1.0 के रिलीस से पहले Microsoft Apple के साथी काम कर चुका था Windows 1.0 जो की November 1985 में रिलीस हुई थी उससे पहले Microsoft ने Apple Macintosh PC के लिए कुछ Applications डिजाइन किये थे अब हम बात करते हैं Windows 1.0 के बारे में इस Windows की खास बात यह थी के अब ये GUI को भी थोड़ा बहुत स्पोर्ट करने लगा था GUI के नापर इसमें कुछ Dialog Boxes एड़ हुए और साथ ही करसर को भी इंट्रोड्यूस करवाए गया और साथ ही अब आप Dialog Boxes को Select भी कर सकते थे और उन्हें कलिक भी कर सकते थे उसके बाद आया Year 1987 जिसमें डिसमबर में Windows 2.0 को रिलीस किया गया ये एक 16-bit UI-based environment था विंडोस के इस वर्जिन की सबसे काज़वाद ये थी कि इसमें Multitasking, Overlapping और Windows Resizing का फीचर देखने को मिले और इसके साथ ही keyboard shortcut भी इसमें add कर दिये गए जिसमें इसको और भी user friendly बना दिया था आइकन भी Windows के इसी वर्जिन में इंट्रोड्यूस हुए थे Application support में हमें calendar, calculator, notepad और paint का support देखने को मिला Control Panel भी Windows के इसी वर्जिन में इंट्रोड्यूस हुआ था और इसके साथ ही आप इसमें पूरे system के colors को change कर सकते थे MS Word और Excel भी सबसे पहले Windows के इसी वर्जिन में इस्तेमाल किया गया था इसके बाद में 1990 में Microsoft ने 16-bit में ही Windows 3.0 को launch किया जो कि Windows 2.0 से काफी ज्यादा डवास था Startup menu से पहले Microsoft ने एक launcher application बनाया थी जिसका नम था Program Manager सभी applications, programs, files सब यहीं से open होते थे File Manager को भी Windows के इसी वर्जिन में इंट्रोडियूस किया गया था Microsoft ने task list का भी एक feature बनाया था जिसमें आप applications और program को switch कर सकते थे Games की शुराब भी Windows के इसी वर्जिन से हो गए थी Solitaire और Minds Wapper जैसे गेम भी Windows में आ चुके थे अब आ गया था साल 1995 और Microsoft ने पहली बार 32-bit architecture पर based Windows 95 को launch किया यानि अब आपका system पहले से दोगना fast हो गया था इसके 32-bit architecture पर based होने के कारण इसकी applications और software को specially design किया गया अगर इसके features की बात करें तो सबसे पहले तो इसमें GUI को redesign किया गया यानि अब आपका user interface completely change हो चुका था Plug and Play का भी feature Windows के इसी वर्जिन में introduce करवाय गया था यानि अब आपका system automatically connected devices को detect कर लेगा Start menu, Taskbar, Desktop और Windows Explorer जैसे feature भी Windows के इसी वर्जिन में add किये गई थे File name से भी restriction हटा ली गई थी यानि अब आपका system long file name को भी support करने लगा था Up to 255 characters था Microsoft ने Internet Explorer को भी पहली बार Windows 95 में ही launch किया था 6 second का startup sound भी इसमें add किया गया था यह सुनी शायद आपने सुना होगा यानि Windows का यह version revolutionary changes लेकर आया था Company ने August 1995 से November 1997 के period में इसके कुछ updates और additions भी release किये थे इसके बाद May 1998 में Microsoft ने अपनी 9X family का एक और version launch किया Windows 98 इसमें जो booting थी वो अभी भी dodge based थी लेकिन इसके startup sound को change किया गया इसके दो addition launch किया गया पहले addition में internet explorer 4 को launch किया गया Windows के इस version में हमें USB का support और Windows driver model का भी support देखने को मिला यानि अब आप अपने system के साथ USB mouse keyboard और joystick जैसे peripherals का भी use कर सकते थे Windows का ये version अब dbt को भी support करने लग पड़ा था दोस्तों 1993 से लेकर 1996 के बीच Microsoft ने business operating system release किया था जिसका नाम था Windows NT यानि Windows new technology दोस्तों ये एक 32 bit architecture based business operating system था इसे specially workstation और server के लिए design किया गया था और इसका interface Windows 95 से लिए गया था इसके अलग-अलग category में अलग-अलग edition lease किये गए थे, server category का एक edition था, client category के तीन edition थे और इसके साथ ही embedded category भी थी उसमें भी इसका एक edition launch किया गया था दोस्तों virus attack और Windows crash की problem Windows के इस version में पाफी देखी गई थी उसी को ध्यान में रखते हुए Microsoft ने Windows के update में एक data recovery का भी टूल इंट्रोडिस किया था जिससे हम data को restore भी कर सकते से दोस्तों December 1999 में Microsoft ने Windows 2000 को launch किया जिसे W2 के भी कहा जाता है यह Windows NT family का ही एक पाट था Microsoft ने इसके चार edition release किये professional server, advanced server और data center server दोस्तों Windows के इस version में network support और modern support भी add किया गया और यह इतना powerful हो गया था कि एक सार 32 PCs को handle कर सकता था internet connectivity और shared printing को और भी improve किया गया दोस्तों यह पहला operating system था जिसे laptop में भी install किया था फिर साल 2000 में June में Microsoft ने Windows 98 का updated version Windows ME यानि Millennium Edition launch किया यह specially home PCs के लिए design किया गया था यह Windows 9X series का last release था यह था तो Windows 98 का updated version लेकिन इसका जो UI था वह Windows 2000 से inherit किया गया था इसमें boot time को और भी fast कर दिया गया इसमें कुछ software थे जो pre-install थे जैसे कि Windows Movie Maker, Windows Media Player, DVD Player, on screen keyboard और इसमें image preview के लिए भी एक special software इंस्टाल किया गया था इसको special home users के लिए बनाया गया था इसी को ध्यान में रखते हुए Microsoft ने इसके कुछ business oriented features जो कि इसके previous edition में installed थे remove कर दिये, installing और booting को लेकर इसमें काफी issues देखे गए थे इसी current users को यह edition कुछ ज्यादा अच्छा नहीं लगा और उन्होंने काफी criticize भी किया कुछ users ने तो इसको millennium edition की जिगा, mistake edition, many errors और worst technical product of all time जैसे नाम भी दे डाले दोस्तो साल 2000 तक Microsoft ने computer market में अपना पूरा hold बना लिया था अपने पिछली गलतियों से सीख लेते हुए Microsoft ने October 2001 में Windows 2000 का updated version Windows XP रिलीस किया जिसने personal computing की दुनिया ही बदर डाली दोस्तो यह वो time था जब computer काफी common हो गया था जानी Microsoft ने गर-गर तक computer पहुंचा दिया था इसे users ने काफी अच्छा response दिया क्योंकि यह काफी Windows नड़ी था और stable version था Windows का अब बात करते हैं इसके major features के बारे में अब आप इसमें CDW बंद कर सकते थे और यह Windows का inbuilt feature था इसमें image added का भी option आ गया था और साथ ही साथ image right show image rotate का भी feature image viewer में डाल दिया गया था दोस्तों अब आप इसमें driver के updates को भी uninstall कर सकते थे इसमें remote assistance और remote desktop जैसे feature भी आ गए थे दोस्तों यह version Windows का अब तक का most successful और most popular operating system है Windows XP के 5 साल बाद नौबर 2000 चेंड में Microsoft ने laptop PCs और tablet PCs के रिए Windows Vista वालांच किया Windows का यह version Windows XP से ज्यादा lightweight और ज्यादा responsive था इसमें user interface को update किया गया और एक नया stylish look दिया गया icons और folders को और भी realistic बढ़ा दिया गया और इसके साथ ही boot time और power consumption को और भी improve किया गया new multimedia tools को search tool भी introduce कराए गया Windows Vista का main objective security patches को remove करना था इसका जो previous edition था Windows X की उसमें wireless flag बहुत common हो गया थे और इसको manage करना भी बहुत मुश्किल हो गया था उसी को ध्यान में रखते हुए security को और भी improve किया गया Windows flip और flip 3D को भी Windows Vista में ही introduce किया गया desktop, gadgets ऐसे clock, calendar, calculator, currency quarter और weather forecast इन्हें भी सबसे पहले Windows Vista में ही introduce कराया गया था फिर आया साल 2009 और Microsoft ने launch किया Windows 7 को दोसे यह वह समय था जब laptop और PCs में भी touch का trend काफी बढ़ गया था इसी को देखते हुए Microsoft में भी इसमें multi touch का score दिया दोसों Windows का यह version Windows Vista से 20% ज्यादा फार्च था अगर इसके features की बात करें तो इसमें task bar को redesign किया गया internet explorer 8 को भी introduce करवाया गया credentials manager tool भी सबसे पहले Windows 7 में ही आया था snipping tool को भी launch किया गया built-in themes भी add कर दीगे जिसमें specific time interval के बाद wallpaper आटोमेटिकली change हो जाते से blu-ray disk और virtual hard disk का भी sport देखने को मिला और अब आप Windows media player से ही live streaming कर सकते थे दोस्तों यह इतना popular है कि लोग अभी तक अपने laptop और PC में Windows 7 का use करते हैं in fact मैंने भी अपने laptop में Windows 7 को ही install किया हुआ है अब आ गया था साल 2012 और Microsoft ने launch किया Windows 8 को इसका interface completely redesign किया गया था यह metro theme पर बेज़ दे था और इसे touch screen users के लिए बनाया गया था इसे Microsoft users के tablet पर new experience के लिए design किया गया था क्योंकि Windows के इस version की mobile market में भी Android और iOS कैसा टकर थी उसी को देखते हुए Microsoft ने भी app store और play store की तरह ही इसमें Windows online store को भी launch किया safety और security पर इस पर काफी काम किया गया था इसमें pin और picture password का feature add किया गया इसमें cloud storage का भी option था जिसमें अब directly अपनी files को cloud storage पर store कर सकते थे internet के लिए इसमें internet explorer 10 इंस्टॉल था internet connectivity के लिए इसमें mobile broadband का भी support मिला बात करें अगर इसके review की तो users का response इतना अच्छा नहीं था उन्हें Microsoft Windows का traditional look ही अच्छा लगा Microsoft का Windows 8 के interface में किया गया experimental change users को बिलकुल भी पसंद नहीं आया गोल मिलाकर अगर देखा जा तो Windows 8 उतना अच्छा नहीं कर पर जितना Windows के previous versions ने किया था जुलाई 2015 में Microsoft ने अपनी Windows 8 की गलती को सुधारते हुए Windows 10 को launch किया यह Windows 7 और 8 का combination था जो अभी तक चल रहा है इसमें जो desktop का tight view था उसे start menu में shift कर दिया गया internet की speed को बढ़ाने के लिए और internet explorer की कच्छुआ चाल चबी को सुधारने के लिए browser को rename किया गया और new default browser Microsoft Edge को launch किया गया यह browser वाके में चलने में बहुत अच्छा है और बहुत ही कम resources use करता है इसमें desktop में ही voice and text search का option add किया गया इसमें अब आप अपनी apps को universally sync कर सकते थे किसी भी device से विच्छा है वो laptop, mobile या फिर tablet ही क्यों नहों notification panel को और भी expand कर दिया गया और अब आप notification panel से ही reply कर सकते थे दोस्तों इसका एक picture ऐसा भी है जिसके बारे में शायद बहुत ही कम लोग जानते होंगे windows का ये version biometric login और face unlock को भी support करता है बात करें अगर इसके reviews की तो इसे काफी पसंद किया गया इसे new windows 7 भी कहा गया क्योंकि ये काफी user friendly था और इसकी performance भी windows 8 से काफी better थी इसके security features को भी enhance किया गया कुल मिलाकर अगर देखा जाये तो जो गलतिया Microsoft ने Windows 8 में की थी उसे Windows 10 में पूरा कर दिया गया और ये users की expectation पर भी पूरा खरा उत्रा इसके release के कुछ दिनों बाद Microsoft ने announcement कर दी Windows 7 और Windows 8 के user चाहे वो pirated हो या फिर gen 1 उन्हें Windows 10 का free upgrade मिलेगा यानि pirated Windows user जी Windows 10 को install भी कर सकते थे और उन्हें update भी कर सकते थे तो दोस्तों ये था Microsoft Windows का DAW से लेकर Windows 10 तक का सफर जिसमें हमने जाना कैसे एक gross based black and white operating system दुनिया का number one operating system बना है तो कैसा लगा आपको आज का वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे like करना और friends के साथ share करना मत भूलें और अगर आपको मेरे चानल का content अच्छा लगा हो तो इसको subscribe भी कर दीजिए और bell icon को भी दबा दीजिए तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए thank you so much and good bye